वेलकम टू सरल ग्यान आज हम आपको पट्याला सल्वार की कटिंग करना बताएंगे यह हमारा पूरा कपड़ा धाय मीटर है वैसे तो हमें फुल पट्याला कपड़ा सल्वार बनाने के लिए 3.5 मीटर कपड़े की जरूरत होती है लेकिन हम धाय मीटर में भी बहुत अथी तरदे बना सकते हैं तो सबसे पहले हम अपने पूरे कपड़े को फोल जो हुआ है उसे खोलेंगे आज हम कपड़ा डबल करकर रख रहें एक बार फिर से डबल करेंगे अच्छे दे पहले फैला लेंगे इसे डबल करेंगे मारे पूरे तनुर्ण की लंबाई 48 इंच है मोड़ी के लिए हमें सबसे पहले तीन इंच रखना है मोड़ी बनाने के लिए देखी इसी तरह पहले हम मोड़ी बनाने के लिए निसान लगा लेंगे तीन इंच का पांच इंच हम बेल्ट के लिए रखेंगे उसे निकालने के बार हम बत्ति इंच पर निसान लगाएंगे और इसकी चोड़ाई हम साथ इंच कर रखेंगे साथ इंच पर पूरा निसान लगा लेंगे उपर भी इसी तरह रखाएंगे अब हम इसे कटिंग कर लेंगे देखी जो इसमें इस्ट्रा कपड़ा है ते हम कट कर लेंगे यह मारे सलवार का बीच का भागे जो बच्चा हुआ कपड़ा है इससे हम बेल्ट लिकाते हैं तो इसे हम डबल कर लेंगे इससे पहला लेंगे हमारी बेल्ट की चवड़ाई 20 इंच है इसमें में कम पड़ गए है जार इंच के लिए में जोबना पड़ेगा और लंबाई इसकी आठ इंच रखेंगे आठ इंच रखेंगे तो बनाने के बाद हमें 5 इंच मिलेगा अब इसे कट कर लेंगे अब इतने जो कपड़ा बच्चा हुआ है उसे हम यहां पर ज्वाइन कर लेंगे तब मारे बेल्ट की पूरी लंबाई पूरी हो जाएगी देखिए बिल्ट कंप्लीट है अब जो हमारा बचा हुआ कपड़ा है इसमें हम आस अलवार के और वागपी कटिंग करेंगे देखिए हम डबल करकर रखे हैं इसे अस्पे से फैला लिए फिर इसकी लंबाई हम 32 इंच रखेंगे जितना हम कलवार की लंबाई लिए थे और उपर 8 इंच रखेंगे यहां पर भी उस बगर भी हम आठ इंच रखेंगे अब इस आठ इंच और इवापे आठ इंच को जोइंट करेंगे देखिए पहले हम आठ इंच पर नितान लगा देगे अब उस कोने से इस कोने तक तिर्धा नितान लगाएगे पूरा यहां से वहां तक अब उस आठ इंच को और इस आठ इंच को ऐसे पकड़ कर मोड़ देंगे तक यह में काटते समय आसानी हो अब वहां से यहां तक अपूरा कटिंग करें देखी हमारे कलवार के कड़ी कटिंगी हो गई है यहां पर जो जॉइंट है उसे भी अलग कर लेंगे इस बाइंट को भी अलग करेंगे इस दोनों हमारी सन्वार की कली हो गई है दोनों पैर की कली है एक पैर की हुए एक पैर की हुए एक पैर भी है देखी अब हम जॉइंट करने के लिए आपको बताएंगे इस कली रखते हिए फिर उसमें जो भी का बाग रखते थे उसमें हम जॉइंट इसे करेंगे और उपर से हम वेल्ट लगाएंगे और जो इस्ट्रक अपड़ा यहाँ पर दीख रहा है इससे हम प्लेट लगा पूरा हम पूरे घेर के लिए प्लेट लगाएंगे बेल्ट में पूरी आसानी से इसमें सीट उताएगा हमारी सल्वार की कटी बीडियों सिफित है इसी तरह देख लिएगे कि इस्ते से हम दूसरे वीडियो में बताएंगे मारी सल्वार की कटिंगे